आपको जो है ना लोग 10 तरीके के प्राइस एक्शन, 10 तरीके की कैंडल स्टिक पैटर्न बता देंगे, बट जो बताने वाली चीज़ है ना बायर और सेलर की psychology, वो कोई नहीं बताएगा। इस वीडियो को देखने के बाद ना प्राइस के जो है नेचर को पकड़ लोगे, प्राइस बिहेवियर को समझ जाओगे कि अगर मार्केट में एम पैटर्न बन रहा है तो वो क्यों बन रहा है, डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है तो वो क्यों बन रहा है। So hello everyone, welcome back to my new learning video. ये जो चार्ट लर्निंग की मैंने वीडियो बनाई है ना, इसको आप अगर एज अ बिगनर हो जो मार्केट में अभी अभी आया है, जिसने ज़्यादा चार्ट नहीं देखे हैं, आप तब भी इस वीडियो को देख सकते हो। और अगर ऐसा बंदा है जो मार्केट में एक साल से काम कर रहा है और उसे फिर भी दिक्कत होती है प्राइस एक्शन को समझने में, या वो नहीं बता पाता कि मार्केट जो यहाँ से बाई साइड पे जाने वाला है या सेल साइड पे जाने वाला है, उसे दिक्कत होती है प्राइस एक्शन को समझने में, तो बेसिकली वो भी इस वीडियो को देख सकता है। Because इस वीडियो में मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई है ना, देखो Patterns और कैंडलस्टिक आपको सब समझाता है, बट जो बायर और सेलर की psychology है ना वो आपको कोई नहीं बताएगा। वही मैंने आपको इस वीडियो में बताया कि कैसे जो है आप एक पॉइंट पे ना प्रिडिक्ट कर सकते हो कि यहाँ पर जो है बायर्स क्या सोच रहे होंगे, सेलर्स क्या सोच रहे होंगे, और उस हिसाब से जो है आप ट्रेड ले सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और सीधा स्क्रीन पे चलते हैं। Okay guys, so as a beginner मैं आपको शुरू से बताता हूँ Chart Reading हम कैसे कर सकते हैं। देखो Chart Reading में जो है मेन चीज़ हमें सबसे पहले जो पता होनी चाहिए ना वो ये होनी चाहिए कैंडल्स का क्या मतलब है। ठीक है, यहाँ पे मार्केट में दो तरीके की आपने कैंडल देखी होंगी और दो तरीके की कैंडल होती है। एक होती है ग्रीन कलर की कैंडल, एक होती है आपकी रेड कलर की कैंडल। ठीक है, अब इसी जो दो कैंडल्स में लोगों ने इतना कंफ्यूज कर रखा ना, यूट्यूब पे आपको कोई बोलेगा यहाँ डिमांड जोन है, ये सप्लाई जोन है, हैमर कैंडल हो गई, डोजी कैंडल हो गई, evening star, morning star, tweener, gravestone, पता नहीं भाई क्या क्या कैंडल्स है, मेरे को तो याद भी नहीं है। सिंपल सी चीज़ है, मार्केट में Chart Reading के लिए आपको दो चीज़ें आनी चाहिए। एक जो है आपको पता होनी चाहिए ग्रीन कैंडल का क्या मतलब है, एक जो आपको पता होना चाहिए रेड कैंडल का क्या मतलब है। इतना आपको पता होगा। फिर चार्ट चाहे कितना भी मुश्किल में आपको रख दो ना, आप वहाँ पे प्राइस एक्शन देख के बता दोगे कि ये ऊपर जाएगा या नीचे। हम यहाँ पर काम कर रहे हैं वो किस चीज़ पे कर रहे हैं, हम लोग काम कर रहे हैं जो बायर्स और सेलर है ना उनकी क्या psychology बन रही है, मतलब वो उस पॉइंट पे क्या सोच रहे हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पे मैं सिंपल सी एक चीज़ पूछता हूँ, psychology की चीज़ है। अब आप मुझे बताना आप क्या करोगे वहाँ पे। आपने एक स्टॉक बाय करा जो कि हंड्रेड रुपीज़ पे था, हंड्रेड से आपने बाय करा वन फिफ्टी चला गया। ठीक है, आपको कितने रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, पचास रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो हंड्रेड से वन फिफ्टी गए, कैसे गया होगा, ग्रीन कैंडल्स बना के गया होगा। ठीक है, अब आप ये बताओ अगर वन फिफ्टी से वो नीचे आता है, ठीक है, वन फिफ्टी से वन फोर्टी आया, मतलब एक रेड कैंडल बनाई, वन थर्टी आया, आप अभी भी होल्ड करे रखोगे क्योंकि आपको तीस रुपये मिलने हैं। अब मुझे एक चीज़ बताओ, अगर वो वन हंड्रेड वन फिफ्टी गया, उसके बाद वो आ गया एक सौ दस पे, पचास रुपये का प्रॉफिट आपका हो गया दस रुपये, क्या करोगे आप? आप यही करोगे ना यार, एग्जिट कर देता हूँ, इतना अच्छा खासा प्रॉफिट मिल रहा था, अब जल्दी से लॉस ना हो जाए, एग्जिट कर देता हूँ। अब आप खुद सोचो, अगर जैसे एक ही ग्रीन कैंडल है, ठीक है, यहाँ पर बायर ऊपर ले गए, आपको प्रॉफिट हो रहा है, बट अब जो है वो प्रॉफिट धीरे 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 कम हो रहा है। एक टाइम तक होगा कि आप सेल हो गए उस प्रॉफिट को और क्या पता वहाँ से मार्केट ऊपर निकल जाए। ठीक है, उस केस में जो है ये हो जाता है बुलिश प्राइस एक्शन। बट एक केस होता है कि मार्केट नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है और या सेवेंटी परसेंट रिवर्स हो गया, मतलब जो आपका प्रॉफिट था सेवेंटी परसेंट चला गया, तो आप भी एग्जिट करोगे ना, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि एक चीज़ में आपको इतना अच्छा प्रॉफिट दिख रहा है, वहाँ से जब वो नीचे आ रहा है तो आप एग्जिट ही ना करो, ये सोच के जाएगा ऊपर जाएगा। आप चाहे उसे जीरो रुपये में एग्जिट कर दो, मतलब आपको ब्रेक इवन पे एग्जिट करना पड़े, बट आप एग्जिट तो करोगे ना उस चीज़ को। तो वही होती है psychology, मतलब एक बायर ने ख़रीदा है तो उसने ये सोचा कि अब यहाँ से ये प्राइस ऊपर ही जाने वाला है, तभी उसने ख़रीदा है ना। बट अगर वो उसका रिवर्स हो गया, ऊपर गया प्राइस, उसके बाद रिवर्स हो रहा है, सेवेंटी परसेंट रिवर्स हो गया, तो इसका मतलब है कि यहाँ से सेलर्स हैवी हो गए, ठीक है। जो जिन्होंने यहाँ पे सेल किया है वो लोग हैवी हो गए हैं। तो अब यहाँ पर जो बायर्स थे ना वो क्या करेंगे, वो भी एग्जिट करना स्टार्ट करेंगे, तो वो क्या करेंगे, सेल ही करेंगे ना, तो यहाँ से जो है सेलिंग की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ, जैसे कि जैसे कि ये देखो, यहाँ से किसी ने सपोज बाई किया, ऊपर गया ऊपर गया, अब देखो ये नीचे आया, ठीक है, इतना तो नीचे ठीक है कि उसका थोड़ा सा परसेंटेज नीचे गया है, बट अब ये कैंडल बन गई तो यहाँ पे तो निकलना पड़ेगा ना। वहीं देखो आप, वहीं से जो है ट्रेंड चेंज हो गया, नीचे आ गए, क्योंकि यहाँ जो बायर्स थे स्ट्रॉन्ग ही नहीं थे ना, सेलर्स वहाँ पे स्ट्रॉन्ग आ गए जो नीचे ले गए प्राइस को, ठीक है। और ये मैं आपको सिर्फ अभी psychology बता रहा हूँ कि एक सेलर और एक बायर जो है मार-, जब मार्केट चल रहा होता है कैसे सोच रहे होते हैं। अब आप ये देखो, यहाँ पे सपोज आपने सेल करा, इस प्राइस पे आपने सेल करा, नीचे गया नीचे गया, अब आपको दस हज़ार रुपये प्रॉफिट दिख रहा है, ठीक है। अगले दिन जो है मार्केट गैप डाउन खुला, नीचे खुला मार्केट, यहाँ से अब वो ऊपर जा रहा है। अब जो आपका प्रॉफिट था ना मॉर्निंग में आपको दिखा पंद्रह हज़ार, गैप डाउन जब हुआ उसके बाद धीरे धीरे कम हुआ, वो वो हुआ ग्यारह हज़ार, दस हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार। अब आप बताओ जिस ट्रेड में आपने पंद्रह हज़ार प्रॉफिट देखा है वो नौ हज़ार पे हो गया, आप यही सोचोगे ना निकाल लूँ। तो अब देखो मार्केट जब आधा ही रिवर्स हुआ ना, तो यहाँ पे जिन्होंने सेल किया वो लोग कन्फ्यूज़न में आ गए। अब वो लोग सोच रहे हैं यार क्या करूँ, प्राइस ऊपर आ रहा है और आधा आधा प्राइस चला गया, मतलब आधा प्रॉफिट चला गया। तो वो लोग मोस्टली क्या करते हैं, यहाँ पे एग्जिट कर देंगे पोजीशन, मतलब उन लोगों ने सेल किया है तो वो यहाँ पे बाय कर लेंगे एग्जिट करने के लिए, ठीक है। तो जो है प्राइस और ऊपर चला गया। तो इसी तरीके से जो है ना मार्केट में psychology वर्क करती है। आपको जो है ना मार्केट में बायर्स और सेलर की psychology पकड़नी है तो आप जो है Chart Reading बहुत ईजी कर पाओगे। ये जितने भी मार्केट में Patterns बनते हैं ना, आपने सुना होगा एम पैटर्न, डब्ल्यू पैटर्न, ये सब कैसे बने, ये सब जो Patterns बने ना ये यही देख के बने कि जो बायर और सेलर की फाइट चल रही है उसमें कौन जीत रहा है। अब यहाँ पर अगर बायर ऊपर ले गया, सेलर नीचे लाया, ठीक है, अगेन बायर ऊपर ले गया, बट बायर में इतनी जान नहीं थी कि जो लास्ट स्विंग तक ले जाए, ठीक है। वहां से अब सेलर्स आए और नीचे ले गए दोबारा लास्ट स्विंग के, तो ये हमारा एम पैटर्न बन गया। और अगर आप इसको एम पैटर्न नहीं समझते, नहीं जानते, तो आप सिंपल psychology से समझ जाओगे कि यहाँ से बायर ऊपर ले गए, अगेन सेलर आए, फिर अगेन जब बायर आए तो वीक बायर्स आए और उन वीक बायर्स को दोबारा से सेलर्स ने डिफीट कर दिया। ओके, सो अब जैसे चार्ट में अगर आपको समझना है कि मार्केट जो है किधर जा सकता है किधर नहीं जा सकता, वो अभी मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ से आप देखो बायर्स ऊपर तक पुश कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, दो चीज़ों की पॉसिबिलिटी हो सकती है। यहाँ पे जो है सेलर्स आए, पुश करा, बट जो है सेलर इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है मार्केट को ज़्यादा पुश कर पा रहे हैं। पुश करा, बायर्स अगेन आ गए और आप देखो ऑल टाइम हाई पे दोबारा ले गए। बट जो है सेलर्स है यहाँ पे, क्योंकि फर्स्ट टाइम सेलर्स यहीं पर आ गए थे, अगेन सेलर्स आए, नीचे ले गए। अब देखो ये जो कैंडल है ये जो आप कैंडल है, इस कैंडल में क्या होगा, देखो ओपनिंग हुई होगी यहाँ पर, यहाँ से बहुत सारे सेलर्स आए, नीचे ले गए प्राइस को। अगेन जो है सेलर को डिफीट करने करा, बायर्स ऊपर ले गए, ऊपर ले गए, ऊपर ले गए और यहाँ पे क्लोज कर दिया। मतलब हमें पता चल रहा है कि जितने भी सेलर्स मार्केट में आ रहे हैं तो बायर्स उनको अच्छी फाइट दे रहे हैं कि मतलब नीचे ले जाने नहीं दे रहे। सेम केस यहाँ पे आप देखो कितना कंफ्यूजिंग मार्केट है कि यहाँ पे प्राइस ओपन हुआ, अब क्या करा अगले दिन बायर्स ने पुश करा ऊपर ऊपर ऊपर, बट जो है सेलर दोबारा हैवी हो गए और मार्केट को फ्लैट क्लोज कर दिया। इस दिन जो है मैं बोलूंगा बायर जीते हैं, अगले दिन मैं बोलूंगा सेलर जीते हैं, ठीक है। तो अभी जो है मार्केट कंफ्यूजिंग फेज में है। जिस दिन आपको जैसे ये वाली कैंडल है, ठीक है, ये वाली कैंडल यहाँ पे मिल गई, मान लो ऐसी स्ट्रॉन्ग कैंडल यहाँ बन गई, तब हम समझेंगे कि अब जो है सेलर्स ने डिफीट कर दिया। मतलब जो बायर्स बार बार इस प्राइस से पुश कर रहे थे ना ऊपर, उन बायर्स को जो है मार्केट ने डिफीट कर दिया, मतलब सेलर्स लोगों ने डिफीट कर दिया। अगर मान लो यहाँ पे एक ऐसी रेड कैंडल बन गई तो यहाँ से जो है आपको पता चल जाएगा कि मार्केट जो है थोड़ा सा रिट्रेस कर सकता है। जैसे ये जो रैली है ना, इसका जो है 50% मतलब यहाँ तक कहीं तक रिट्रेसमेंट आ सकती है मार्केट में। और सेकंड सिनेरियो क्या हो सकता है, मार्केट ने मान लो अब जैसे एक दिन यहाँ पे और ऊपर कैंडल छोटी बनाई और अगले दिन जो है स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बना दी, तो यहाँ से हमारा दूसरा केस ओपन हो जाएगा। मार्केट ऊपर गया, रेंज बनाया और ब्रेकआउट दे दिया, मतलब जो है अपसाइड रैली कंटिन्यू हो सकती है। इस तरीके से Chart Reading करेंगे। आपको जस्ट देखना है कि बायर्स और सेलर्स के बीच में क्या चल रहा है। अब देखो मैं चार्ट में आपको पीछे ले जाता हूँ, अब मैं दिखाता हूँ कैसे हम जो है प्राइस एक्शन पढ़ सकते हैं, Chart Reading कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर आप मुझे बताओ कि आप पता कर पाओगे या नहीं, ठीक है। बायर्स आए, बायर्स ने प्राइस को ऊपर ले गए, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बायर्स थे। अगेन यहाँ पे सेलर्स आए, प्राइस को नीचे ले गए। अब आप ये देखो सेलर्स कहाँ तक ले गए प्राइस को, लास्ट स्विंग ये था, इसके नीचे ले गए, नहीं ले गए, मतलब कि जो अब की बार सेलर्स आ रहे हैं इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है कि प्राइस को और नीचे ले जाए, मतलब कि जो नेगेटिव प्राइस एक्शन होता है ना उसको कंटिन्यू कर पाए, इतने स्ट्रॉन्ग सेलर्स अभी नहीं है। अब देखो यहाँ से जो है अगेन बायर्स आना स्टार्ट हुए, ऊपर ले गए। इस बार क्या है, बायर्स जो है इतना ऊपर नहीं ले गए कि पूरा ही जो लास्ट स्विंग से जहाँ से सेलर आए थे ना वहाँ से नीचे ले जा पाए, बट बायर्स से ऊपर ले गए। उसके बाद आप देखो अगेन सेलर आए और जो है लास्ट स्विंग के भी जो है नीचे ले गए। बट उसके बाद क्या कहते हैं, एकदम से जो है ना बहुत सारे बायर्स, मतलब इस लेवल पे आप देखो तो सपोर्ट था अच्छा खासा, तो स्ट्रॉन्ग बायर्स आए और मतलब इतनी अच्छी रेड कैंडल क्लोज होने के बावजूद, मतलब आप देखो ऊपर यहाँ पे आपको दिखेगा कि जो है दो ढाई परसेंट के फॉल के बाद भी अगले दिन बायर्स आए और प्राइस को ऊपर ले गए, और प्राइस को इतना ऊपर ले गए कि जहाँ से सेलर्स ने पुश करना स्टार्ट किया था ना उसके भी ऊपर प्राइस सस्टेन होने लगा। तो यहाँ पर आप मतलब बता ही दोगे ना कि जो है अब जो है बायर्स का मार्केट आ चुका है, मतलब कि यहाँ पे जो है बाइंग मोमेंटम स्टार्ट हो गया है मार्केट में, बाइंग रैली आनी स्टार्ट हो गई है, ठीक। और इसी को हम क्या कहते हैं, डब्लू पैटर्न कहते हैं। कैसे, अब देखो मार्केट में आपको ऐसा डब्लू पैटर्न या ऐसा डब्लू पैटर्न मतलब प्रॉपर तो नहीं मिलता ना। अब देखो नीचे गया प्राइस, ऊपर गया, लो ब्रेक करा, नीचे गया और अब ऊपर गया, तो ये डब्लू है ना, बट एग्जैक्ट डब्लू नहीं है, स्टिल हम इसको डब्लू पैटर्न कहते हैं बिकॉज डब्लू पैटर्न का मतलब क्या है, सेलर ने प्राइस को नीचे पुश करा, अगेन बायर्स आए, उतना नहीं ले जा पाए, ठीक है कोई बात नहीं, बट सेलर आ गए। बट अब की बार जो बायर्स आए ना वो, वो इतने स्ट्रॉन्ग बायर्स थे कि जहाँ से लास्ट टाइम सेलर्स आए थे उनको भी मार्केट ने जो है डिफीट करके उनके ऊपर ले गए। तो इसी को जो है डब्लू पैटर्न कहते हैं कि यहाँ से जो है ट्रेंड चेंज हो गया है, बायर्स ने फर्स्ट टाइम डिफीट कर दिया किनको, सेलर्स को। तो इस तरीके से जो है आप कैंडल्स की psychology समझो कि मतलब जो बायर्स है वो कहाँ तक प्राइस को ले जा पा रहे हैं, सेलर जो है वहाँ से कहाँ तक प्राइस को फिर नीचे ले जा पा रहे हैं। उस तरीके से आप कोई भी मार्केट को जो है आइडेंटिफाई कर पाओगे कि जो मार्केट में आप बाइंग साइड का मोमेंटम आने वाला है, सेलिंग साइड का मोमेंटम आने वाला है। अब जो नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा वो बनाऊंगा पूरा प्राइस एक्शन कोर्स। अभी जैसे मैंने आपको एक दो स्ट्रक्चर बताया ना कि जैसे डब्लू पैटर्न, एम पैटर्न, इसकी जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कौन कौन से जो है प्राइस एक्शन मेन होते हैं, इंट्राडे में हम कौन से प्राइस एक्शन यूज़ कर सकते हैं, मैं कौन से पर्सनली प्राइस एक्शन यूज़ करता हूँ। मार्केट में दस तरीके के प्राइस एक्शन है, बट आपको हार्डली जो है दो या तीन प्राइस एक्शन जो है हमेशा काम आएंगे। तो वही मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और ऐसे स्टॉक्स में ही बताऊंगा। जैसे अभी मैं एक स्टॉक को स्टडी कर रहा था, बहुत अच्छा प्राइस एक्शन जो मोस्टली हर वक्त वर्क करता है ना, वो वाला प्राइस एक्शन मुझे दिखा। तो उसके लिए जो है नेक्स्ट वीकेंड पे वीडियो आ जाएगी फुल प्राइस एक्शन कोर्स की। गाइस अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, इससे जो है मेरे को ना मोटिवेशन मिलेगा कि जो मैं लर्निंग दे रहा हूँ आपको वो समझ में आ रहा है, आपको अच्छा लग रहा है, तो मैं फिर अपनी जो वीडियोज़ है ये कंटिन्यू कर पाऊंगा आगे भी। So thank you everyone for watching this video, जल्द मिलते हैं।